प्रमेश्वर का धन्यवाद हो कि आज हम सब मिलकर के उसकी अराधना करने पारे हैं आज की अराधना में मैं आपका बेल्डी चर्च के कलीशिया की और से उसके अग्मों की और से एक्जेक्टिव कमीटी की और से आपका स्वागत करता हूँ इससे पाइले की हम अराधना में जाएं आप मुझे इसलिए देख रहे हैं क्योंकि पास्टर मनोचरन और उनकी पतनी बिमार है इन दिनों में और इस कारण से वो आज का सर्विस नहीं ले पा रहे हैं आपसे अनुरोध है कि आप निश्चित्रिती से उनके लिए प्रातना करें और भाई और बैनों के लिए भी प्रातना करें जो बिमार हैं हमारी कलीशियाओं में कई लोग हैं जो बिमार हैं उनके लिए अवस्य प्रातना करें आईए आज की अराधना को हम आरम करेंगे और भजन का लेखक कहता है ए मेरे मन यहोवा को धन्यका और जो कुछ मुझ में है वो उसके पवित्र नाम को धन्यक है ए मेरे मन यहोवा को धन्यका और उसकी किसी उपकार को न भूलना वही तो तेरे सब अधर्म को छमा करता, तेरे सब रोगों को चंगा करता है वही तो तेरे प्राण की नाश होने से बचा लेता है और तेरे सिर पर करुना और दया का मुकुट बानता है वही तो तेरी लालसा को उत्तम पदार्थों से त्रिप्त करता है जिससे तेरी जवानी उकाब की नाई हो जाती है आएए हम परमेजवर की अराधना में इस समय गीत गाएंगे इसका बोल है मेमना जो तक्त पर है यदि आप इस गीत को जानते हैं तो आप उसे मिलकर मेरे साथ मिलकर के गाएं यदि आप नहीं जानते हैं तो उसे आप सीखने की चेश्टा करें आएए हम गीत गाएंगे मेमना जो तक्त पर है यदि आप सीखने की चेश्टा करें आया मन् पुआ भुप्सा गाँ आप सीखने क्या गाही नहीं जाप सीखने big वे प्रिक्वानान तो है और सुन्ता दायां पाद देशो गंधिर पाशो गाद इजी से निकादा आज बीनात को देव देखात्नो पांजरो जेट केखाव स्वार्वे ब्रादर है वाहा के सामकू स्वार्वे नाको दून पार्दर्सका साथे पारा प्रिया को देखा है और के प्रादिसे आज बीनात को देखाव स्वार्वे नाको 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 देखाव स्वार्वे स्वार्वे नाको देखाव स्वार् आजय पाउं इफार, तुलो मिसे पाराद, इंचुगन का भैलिका, आजामनात को देर आपनात कत्रेहा सारे संसा का से जादो बालत और मुष्णा आपनात कत्रेहा जादो बालत और मुष्णा आपनात कत्रेहा जादो बालत आपनात कत्रेहा प्रभु जी आज के सुबा के लिए हम तुझे धन्यवाद देते हैं धन्यवाद देते हैं प्रभु के तुने हमें जीवतों के भूमी पर रखा है तेरे अनुग्र के कारण से हम न केवल जीवित हैं बलकि आज तेरी अराधना में उपस्तित हो पा रहे हैं ये तेरी बड़ी दया है प्रभू कि हम इस पृत्वी से मिटा नहीं दिये गए, तुने हम पर दया किया, अनुग्रा किया कि हम तेरे सिंगाशन के तले आज उपस्तित हो पाएं, इस अवसर को प्रदान करने के लिए हम तुझे धन्यवाद देते हैं प्रभू, हम धन्यवा प्रभू कि तेरा वचन हमसे बाते करता है, और हमको यह एशास दिलाता है, और हमको निरंतर अपने बारे में सिखाता है, कि तु सरवदा हमारे साथ है, आज प्रभू, हम अपनी कलीशिया को स्मरन करते हैं, और विशेश रिती से प्रभू, इन दिनों में हम उन सभी बेनों को स्मरन करते हैं, जो बिमार है, यह प्रभू, पास्टर मनोचरन और उनकी पत्नी को हम विशेश रिती से स्मरन करते हैं, इन दिनों में वो बिमार है, तकलीफ में है, सारी रिक तकलीफ है प्रभू, और तबियत खराब है, और हम तु जानता है उन सारी बातों को, complications जो है उनके बारे में यह प्रभू हम प्रात्ना करते हैं कि अपने चंगाई का हाथ उन पर बढ़ा अपना अनुग्र उन पर दिखा ताकि वो समय के पूरे होने पर तेरे अनुग्र में और तेरे दिव्यो योजना के अनुसार चंगाई पा सके और जिस सेवा का कारिया उन के कांदों पर सोपा है उसको वो पूरा कर सके विशेश रिती से परिवार के बाकी सत्व बेटे और बेटी को समरन करते हैं प्रभू इन दिनों में जबकि वो अपने माता पिता का देखभाल करते हैं जबकि वो सब कुछ घर को साफ रखने की चेश्टा करते हैं और बहु अच्छी रिती से कर सके और साथी प्रभू उन्हें भी बलशक्ति प्रदान कर ताकि वो घर की देखभाल अच्छी रिती से कर सके हैं प्रभू हम उन सारे दुखी परिवारों को बुश्मरन करते हैं प्रभू इन दिनों में कई पिछले हफ्तों में हमने अपने कलीश्या कि कई भाईवेनों को खोया है इस कारण से प्रभू हम जानते हैं कि मन में दुख है और कई प्रकार के प्रशन है और कई प्रकार के बाते चल रही होगी यह प्रभू ऐसे समय में हम बिंती करते हैं कि तु अपने शांती उनको दे ये प्रभू मनुस्की बातें मनुस्की वाक्यों से शांती नहीं मिलती केवल तू ही है जो हमें शांती देता है इस कारण से आज इस संकट के घरी में हम विशेश रिती से उन परिवारों को स्मरण करते हैं जिने तेरी शांती किया हो शकता है ये प्रभू हम उन सभी स्थानों को स्मरण कर रहे हैं जहां लोग बिमार हैं अस्पतालों को स्मरण कर रहे हैं आइसोलेशन सेंटर्स को स्मरण कर रहे हैं जहां लोग बिमार हैं और उनको स्मरण कर रहे हैं जो उनके बीच में सेवा कर रहे हैं ए प्रभू जबकि लोग ये शेवखाई दे रहे हैं जबकि वे बिमारी का सामना कर रहे हैं उनको सामर्द दे ताकत दे और उन्हें सुरक्षेत रख विशेश्रिती से प्रभू हम प्रात्ना करते हैं जो देश में ऑक्सिजन की कमी है उसे भी तू पूरा कर अपनी अनुग दे ताकि इस बिमारी का वे ठीक से सामना कर सके और लोग चंगे हो सके और इस चंगाई के द्वारा प्रभू तुझे महीमा मिल सके विशेश्रिती से जो मसीही परिवार है जब इस बिमारी का सामना कर रहे हैं होने दे कि उनके इस बिमारी के सामना करने के तरीके से उनके इस जीवन के रवय से प्रभू बाकी जो अन्य जाती है वे तुझे जान सके हम जब इस बीमारी से होकर के गुजरते हैं उन्हें दे कि हमारा गवाई तेरे लिए हो सके और तेरा नाम उचा उठाया जा सके इस अराधना के समय को हम तेरे हाथ में स्वंपते हैं प्रभू और इस समय जब हम तेरे वचन को पढ़ते हैं और तेरे वचन की भेदों की बातों को समझने की चेश्टा करते हैं हमारे मनों को खोल हमारे मन के कठोरता को तू दूर कर और यदि हमारे मन में पाप है तो हमें पस्चताप करने में हम पर अनुग्रा कर आज के इस समय को तेरे ह बात में सौपते हुए यिश्म उसी के नाम से मंगते हैं आमेन परमेश्वर का धन्यवाद हो कि आज के इस राधना के दिन में हम परमेश्वर के वचन को फिर से अध्येन कर पा रहे हैं आज की परिष्थिती बहुत अलग किसम की परिष्थिती है मैं नहीं जानता हूँ आप किस परिष्थिती पर हैं परन्तु कई लोग आज दुखी हैं कई लोग शोकित हैं कई लोग निराशा में हैं और कई लोग तकलीफ में हैं आप में से कुछ लोग हो सकता है कि आपने प होया है और इसलिए उसका दुख अभी तक मन से हटा नहीं है हो सकता है आप मेंशी कुछ लोग अस्पताल में है और अस्पताल के बाहर अपने प्रियेजन के निकलने के लिए इंतिजार कर रहे हैं संभव है कि आप आई सीउ के बाहर बैठे हैं और निराज है और असमंजस् का परिस्थिती है हम जानते नहीं कि भविश्य किस तरह से है या ये भी हो सकता है कि आप खुद बिमार हैं और बिमारी में ये सोच रहे हैं कि ये कब तक चलेगा और ये मुझे ही क्यों हुआ है ऐसे परिस्थिती में कई बार हमको ऐसे वाट्सैप मेसेजिस भी मिल जाते हैं कि हम चंगे तभी होंगे यदि हमारा विश्वास रहेगा या और थोड़ा अधिक विश्वास करने से हम जल्दी चंगे होंगे या ऐसे मेसेजिस मिलते होंगे कि हम चंगे इसलिए नहीं हो रहे हैं क्योंकि हमारे अंदर विश्वास की कमी है ऐसे मेसेजिस से मेरबान सावधान रहें. क्योंकि बाइवल हम को यह नहीं सिखाती. जब हम पहला पत्रस की पत्री को पढ़ते हैं, तो पत्रस यह समझाता है कि यह ताजुब की बात नहीं होनी चाहिए जब विश्वासियों पर समस्या, तकलीफें और सताया जाना, और सारी रिक्तरीती से तकलीफे आना आरंभ होता है पत्रस कहता है यह अचंबा की बात होनी नहीं चाहिए लेकिन आज के लिए आज के अध्येन के लिए हम एक ऐसे अनुछेद को खोलेंगे जहां लेखक हमें अपना विलाप बताता है अपने दुखों को प्रगट करता है और उस दुख में वो परमेश्वर के अनुगरत को भी देखता है तो हम खोलेंगे विलाप गीत और उसका तीसरा अध्याए इस अध्याए में 66 पद हैं और उस 66 पदों को देखना संभव नहीं होगा परन्तु निश्चे हम आज उसके कुछ मुख्य अंशों को देखेंगे विलाप गीत यर्मिया के द्वारा लिखा गया है यर्मिया एक भवश्य वक्ता है जो अपने समयकाल में और यर्मिया की भवश्यवाणी में चालिस सालों तक यहुदा के प्रांत में इस्राइलियों को मन फिराने के लिए कहता रहा है और बार बार उसने ये भवश्यवानी की कि वो समय आ रहा है जब इस्राइली जब यहुदा बंधवई में चला जाएगा बाबुल उस पर कबजा करेगा नेबुकत नेजर उसकों पर कबजा करेगा यरुसलेम पूरे रिती से नश्ट कर दिया जाएगा और उसके बाद वे बंधवई में ले जाए जाएंगे परन्तु यर्मिया एक ऐसा भवश्यवक्ता है जो न केवल भवश्यवानी करता है बलकि अपने भवश्यवानी को पूरा होते हुए भी देखता है और क्योंकि वो भविश्यवानी को पूरा होते हुए देखता है तो उसने विलाप करना आरंब किया और उसने विलाप गीतों को हमारे लिए दिया है इस विलाप गीत में पाँच विलाप हमको पहला पाँच अध्याए में देखने को मिलता है नो पहला दूसरा ध्याए में जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर यरुसलेम पूरे रिती से नश्ट हो चुका है वो बिद्वा के समान है जिसके पास कोई नहीं है यरुसलेम ज़ला दिया गया है लोगों को बंदवाई में ले गया है और लोग मर चुके हैं सब तरफ यदि आपने निगाओं को लेखक फेरता है तो देखता है पूरे रिती से शहर और यहुदा का प्रांथ नश्ट कर दिया गया है परंतु यर्मिया जानता है कि ये सब तो होना था क्योंकि इसरायल में मन नहीं फिराया था इसरायल ने अपने पापों से छमा नहीं मांगा था इसलिए यर्मिया बिलाप करता है और इस बिलाप में हम बहुत सी बातों को देखेंगे और बहुत मुख्य बाते हैं जो हमारे ध्यान के लिए आउशक है जब दो अध्याई के सत्रापद को हम पढ़ते हैं यर्मियास पष्ट करता है कि याब बिलाप इसलिए है क्योंकि यहोवा ने जो कुछ ठाना था वही किया भी है जो वचन वो प्राचिंकाल से कहता आया है वही उसने पूरा भी किया है उसने निश्टूरता से तुझे ढ़ा दिया है उसने शत्रूओं को तुझ पर आनंदित किया और तेरे द्रोहियों के सिंग को उंचा किया है जब हम इस अनुचेद को पढ़ते हैं तो यह स्पस्ट हो जाता है इस्राइल परमेश्वर के लोग है इस्राइल परमेश्वर का बिरोद किया है परमेश्वर ने उनको आरम से वास्तों में आठ सो साल पहले जब यहोश्यू के पुस्तक को पढ़ते हैं तभी हमको दे दिया गया है कि इस्राइल बंदवई में जाएगा परन्तु इतने लंबे समय से सिक्षा देने के बावजूद भी इस्राइल के मन के कठोरता और पाप के बसे रहने के कारण से परमेश्वर ने बाबूल को तयार किया कि वो इस्राइलियों को बरबाद करे ना ध्यान दे देने वाली बात ये है इस्राइल परमेश्वर के लोग है फिर भी परमेश्वर उनका न्याय कर रहा है और इस करण से लेखक कहता है यहोवा ने जो कुछ ठाना था वही किया है सो बरबादी सैतान की ओर से नहीं है बरबादी यहोवा की ओर से है हमें इस जूटी सिक्षा से निकल जाना चाहिए कि हमारे जीवन में यदी कोई अनर्थ आता है यदी कोई खराब चीज हो रहा है तो यह परमेश्वर की ओर से नहीं है ये सैतान की ओर से है इसलिए हमको सहितान की सकतियों को बांधना होगा, उसको काबू में लाना होगा क्या आप सचमूच सोचते हैं आपके पास इतना सामर्थ है कि आप सहितान के सामर्थ को बांध सकेंगे परमेश्वर अपने लोगों के उपर में यह तै करता है कि उसके दिन कैसे बीतेंगे इसलिए लेखा कहता है यहोवा ने जो कुछ उठाना है वही उसने किया है तीसरे अध्याएं में जब हम पहुँचते हैं तो यर्मियास्पस्ट कहता है कि उसका तकलिफ उसका दुख यरुसेलेम का उजड़ जाना यह सब कुछ इसलिए है क्योंकि परमेश्वर ने यही चाहा है हमको समझना चाहिए आज इस दुख के समाई में आज इस बिमारी के समाई में आज जबकि हमारे परिवार वाले नहीं रहे दुख या अस्पताल में हैं यह हमेरे निश्चेता से समझना चाहिए यदि हम विश्वासी हैं तो हमारे जीवन में यह इसलिए आया है क्योंकि परमेश्वर ने अपने सार्व भौमिक्ता में अपने अनुग्रा में इस दिन को आने दिया है और निश्चे ही उसने इस दिन को इसलिए आने दिया है ताकि उससे वो अपनी महीमा करा सके क्या हम उसकी सारी महीमा को समझ पा रहे हैं? क्या हम उसकी सारी यूजना को आज समझ ले रहे हैं? निश्चे ही नहीं परन्तु हम ये निश्चय जानते हैं और हम वचन में पढ़ने का अभी समय नहीं है लेकिन अगर हम परमेश्वर के सार्व भौमिक्ता के गुण को देखेंगे तो हम जानते हैं कि परमेश्वर अपने गुण के बाहर कुछ नहीं करता और इस कारण से अपने गुण को वह अपने लोगों में प्रयोग करता है और अपने लोग कई बार उस गुणों को समझने में असमर्थ रहते हैं यह सम्भावल नाओ दूसरी बात ध्यान देने वाली है यर्मिया ने जब इन सारे भवश्यवानियों को दिया तो वह जानता था कि यह दिन आएगा तो हम कह सकते हैं यदि हमको मालूम था कि ऐसा दिन आएगा तो विलाप करने की आओ सकता क्या है नहीं यर्मिया विलाप इसलिए कर रहा है क्योंकि जो सौंदर्यता था यरुसेलेम को वह आज उजड़ गया है जो कुछ भी उसके पास था वह उजड़ गया है इस कारण से रोना स्वभाविक रिस्पॉंस है परमेश्वर का वचन हमको रोने से मना नहीं करता हमको दुख प्रगट करने से मना नहीं करता परमेश्वर का वचन हमको संकट में जब आते हैं तब हम बेजाइन होते हैं उस बेजाइनी से नहीं होने में मना नहीं करता कई बार ऐसे होते हैं लोग हमको फिलिपी चार चार अधियाए के चार पद को पकड़ा देते और कहते हैं कि प्रभु में हमको सदा आनंदित रहना चाहिए इस कारण से हमको सोक करने का और दुख दिखाने का कोई स्थान नहीं है गलत बात जब फिलिपीयों की पत्री में पॉलुस ये सिक्षा दे रहा है कि प्रभु में सदा आनंदित हो तो उसका बैग्राउंड ये है कि योदिया और सिंतुके के पीछे बीच में जगड़ा हो गया है कलिसिया में उनका मन मिटाओ के कारण से उनका मन ठीक नहीं है तो पॉलुस कह रहा है कि जब तुम सेवा करो तो ये समझ के सब करो कि तुम प्रभु की सेवा कर रहे हो इसलिए प्रभु में आनंद खोजो ये नहीं कह रहा है कि false smile ले करके अपने जीवन को व्यतीत करो सो यर्मिया विलाप कर रहा है रो रहा है और तीसरा धियाई का पहला पद कहता है कि और हम लोग पढ़ेंगे उसको हम लोग पहले हम उस अनुछेद के एक से बीस पद तक पढ़ेंगे क्योंकि ये एक पहला हिस्सा है और वहाँ पर यर्मिया लिख रहा है उसके रोश के छड़ी से दुख भोगने वाला पुरुष मैं ही हूँ वो मुझे ले जाकर उज्याले में नहीं अंध्यारे ही में चलाता है उसका हाथ दिन भर मेरे ही विरुद उठता रहता है उसने मेरे मास और चमड़ा गला दिया है और मेरी हड्डियों को तोड़ डाला है उसने मुझे रोकने के लिए किला बनाया और मुझे को कठिन दुख और स्रम से घेरा है उसने मुझे बहुत दिन के मरे हुए लोगों के समान अंध्यरे स्थानों में बसा दिया है मेरे चारो और उसने बाड़ा बांधा है कि मैं निकल नहीं सकता उसने मुझे भारी सांकल से जकड़ा है मैं चिला चिला के दुआई देता हूँ तो भी वो मेरी प्रातना नहीं सुनता मेरे मार्गों को उसने गढ़े हुए पत्थरों से रोक रखा है मेरे डंगरों को उसने टेणी कर दी है वो मेरे लिए घात में बैठे हुए रीस और घात लगाए हुए सीह के समान है उसने मुझे मेरे मार्गों से भुला दिया और मुझे फार डाला उसने मुझे को उजार दिया है उसने धनुस चड़ा कर मुझे अपने तीर का निशाना बनाया है उसने अपने तीरों से मेरे हिर्दय को भेद दिया है सब लोग मुझे पर हंसते हैं और दिन भर मुझे पर टाल कर गीत गाते हैं उसने मुझे कठिन दुख से भर दिया और नागदोना पिला करके त्रिप्त किया है उसने मेरे दातों को कक्री के ताएं तोड डाला और मुझे राक से ढब दिया और मुझे को मन से उतार कर कुशल से रहित किया है मैं कलियान भूल गया हूँ इसलिए माई ने कहा मेरा बलनास हुआ और मेरी आशा जो यहोवा पर थी वो तूट गई है मेरा दुख और मारा मारा फिरना मेरे नागदोने और और विश्का पीना स्मरन कर मैं उनी पर सोचता रहता इससे मेरा प्राण टला जाता है नाव एक से बीस पद रादर एक से उन्नीस पद में हम यर्मिया को देखते हैं वो स्पष्ट कर देता है कि यह समस्या जो इसराइल की उपर आया है वो इसलिए आया करे क्योंकि परमेश्वर ने ये होने दिया है पहला पद उसने वो कहता है कि उसके रोश की छड़ी राड ओफ रॉत अंग्रेजी में है कि वह क्रोध का छड़ी परमेश्वर ने इसराइलियों पर चलाया है यर्मिया रो रहा है इसलिए नहीं रो रहा है क्योंकि उसके व्यक्ति के तृति से पाप किया नहीं बलकि उसकी देश्वासियों ने पाप किया है उन्होंने परमेश्वर का बिरोध किया है उन्होंने जीवते परमेश्वर की आग्याओं का उलहंगन किया है जिस उलंगन करने के कारण से परमेशวन ने आज उन पर रोज का क्रोध बरसाया है इसलिए वो पश्ट करता है पहले पदों से ही कि ये सब कुछ ये सारी तकलिफे इसलिए है, वो अंधकार में इसलिए है दूसरा पद उनके अंदर में जय नहीं है वो कहता है कि वो अंधकार में है और उनके जीवन में कोई उज्याला नहीं है कोई आनंद नहीं है किसी प्रकार का हर्षता नहीं है तीसरा पद कह रहा है कि परमेश्वर मानो उसके दोस्त से बदल करके वो जो पहले साथ ही था अपने स्वभाव को बदल करके आप उसका शत्रू हो गया है और शत्रू होने के कारण से उसकी किसी बात की और उसका नजर नहीं पड़ता वो हाँ दिन भर मेरे ही बिरुद उट रहता है यहोवा के बारे में है और वह अपने लोगों के बारे में है इस्राइल उसकी अपनी प्रजा यहोवा उनका परमेश्वर आज हम नहीं इस्राइल है और परमेश्वर हमारा अपना परमेश्वर वचन कहता है कि यह सम्या हुआ है कि इस्राइलियों के जीवन में य जहोवा ने अपने रोश की छड़ी चलाई है। और इस कारण से आज हमारा जीवन भी उसी पर है। उसी रीती से बीत रहा है। हम भी नश्ठ हुए जाते हैं। हम भी इसराइल के समान ठटा में उड़ाये जा रहे हैं। हमारा भी देखने वाला कोई नहीं है। चौथा पद कह रहा है कि उसने मुझे रोकने के लिए किला बनाया, मुझे को कठेंदु कर्स्रम से घिरा है। ऐसा मानो कि कोई उत्तर हाई ही नहीं, कहीं जोती दिखने रहा है। हम अंधेरा में फस्ते जा रहे हैं और गढ़े की ओर जा रहे हैं। और यह सब वो प्रयोग करता है परमेशवर के लिए वो करता है अंग्रे जी में उसने ही प्रयोग किया है। उसने उसने चार पद उसने पांचमा पद उसने छटमा पद उसने और आगे भी हम यहीं देखते हैं। ग्यार्वाँ पद में परमेशवर के बारे में आठवा पद देखी वहां लिखता है। परन्तु वो मेरी प्राथनाओं को नहीं सुनता है, यर्मिया कह रहा है कि मैं परमेश्वर के सामने प्राथना कर रहा हूं, नहीं परमेश्वर यहां वचन यह नहीं कह रहा है कि परमेश्वर उसकी प्राथना इसलिए नहीं सुन रहा है क्योंकि यर्मिया ने पाप किया है, हलाकि विश्वासी के जीवन में संभाव है कि जब वे पाप करें तो परमेशवर उनकी प्रात्नाओं को उत्तर देना बंद कर दे इसलिए आवस्यक है कि वो पहले पस्चताप करें और फिर परमेशवर अपने न्याय को उसके जीवन में पूरा करता है परन्तु यहाँ पर इस्राइलियों के पाप के कारण से जिसमें वे जीते आये हैं जिसके बारे में यर्मिया ने खुद 19 सध्याई यर्मिया 19 सध्याई के पंदरा पद्वें कहा कि परमेशवर उनका न्याय करता है लेकिन उसके न्याय में धार्मीकता है जब हम परमेशवर के गुणों पर ध्यान दे रहे हैं जब हम परमेशवर की बातों को समझनी की चिश्टा कर रहे हैं और जब लेकक की बातों को हम पढ़ रहे हैं इन पदों में कि कैसे परमेशवर ने उसको त्याग दिया है तो लेकक भी आगे यही कहेगा और हमें भी यह समझना चाहिए कि परमेश्वर जो कुछ करता है अपने स्वभाओं के अनुरूप करता है वो अपने स्वभाओं से बाहर नहीं जानता है अपने कैरेक्टर से बाहर नहीं जाता है अपने गुणों से बाहर नहीं जाता है वो विश्वास योग्य परमेश्वर है और वो नियाई परमेश्वर है और क्योंकि वो नियाई परमेश्वर है वो अपने नियाई को पूरा कर रहा है क्या यर्मिया को हक है कि वो रोए क्या यर्मिया को हक है कि वो कहे कि परमेश्वर मेरे जीवन में ऐसा क्यों दिन दिखा राहे जैसा आयूब ने भी प्रशन पूछा हां हक है हम विश्वासियों को भी हक है कि हम अपने परमेजवर से प्रशन पूछे कि हे प्रभू क्या उद्देश यहाए इन ऐसे दिनों का क्या सिखाना मनता है और हमारे लिए तेरी क्या आग्या है निश्चय अंधेरे के दिन आते हैं निश्चय हम आग से होकर के गुजरते आएं और निश्चय हम कई तकलीफों का सामना करते हैं जल्दी से आगे बढ़ेंगे दस से तेरा पद में इसराइलियों के बारे में कहा जा रहा है कि वे ऐसे दिन बिता रहे हैं मान मानो उनको धन ले करके निशाना बनाया जा रहा है उनको फार डाले की चेश्टा किया जा रहा है दे आर बिंग हंटेट खोज-खोज करके मारा जा रहा है और बाबुल के नबुकत राजा ने इसराइलियों को ऐसे ही मिटाया कईयों को नाश किया और कईयों को अपने साथ बाबुल ले धूड़ धूड़ करके उसने उनको मारा उनको अपने लिकाम करने के लिए उजाड़ करके उनको यरुसलेम से और यहुदा देश से हटाया और मंदीर को तहस नहस करके मिट्टी में मिला ले जिसका वो कभी कलपना भी नहीं किये थे वो सुलेमान का मंदीर वो भव्यता वो जिसको यहुदी देख करके घमण करते थे वो आज मिट्टी में मिल गया है उनके दात नहीं है वो पूरे रीती से उखार दिये गए हैं और निर्बल हो गए हैं सतराओं अपद कहता है मुझको मन से उतार कर कुशल से रहित किया गया मन की कुशलता चली गई मन की शांती चली गई सब कुछ बिखर गया परमेजवर ने बाबुली लोंगों को तयार किया कि वो इसराइलियों को पूरा तरह से नस्ट कर दे इसलिए आठारावा पद कहता है इसलिए माई ने कहा मेरा बल ना सुवा मेरी आशा जो यहवा पर थी वो तूट गई है यह संभव है कि आज हम विश्वासियों का यही दसा हो दुख को चारो और देख करके अपने परिवार के दुखों को देख करके यह आब बिती बिमारी पर धियान देने के बाद कई बार हमारा विश्वास तूटता है तूटता है इसमें कोई डाउट नहीं है Bonhoeffer ने इसको कहा कि darkness of the soul, dark night of the soul यह अंधेरा का समय है और यर्मिया को भी यह अंधेरा लग रहा है लेकि यह बाइबल एक ऐसा पुस्तक है जिसमें हमको सब प्रकार के भावनाओं को सटी कृती से देखने को मिलता है कोई भी भावना जूटा नहीं है और इन भावनाओं से हम समझते हैं कि हमें भी परमेश्वर के सामने अपने भावनाओं को प्रगट करने का हक है हम भी अपने भावनाओं को ले जा सकते हैं जब हम अयूब के पुस्तक को पढ़ेंगे तो हम उसके भावनाओं को पढ़ते हैं वो कलप ना कर दो वो प्रशन पूछता है परमेश्वर से प्रशन पूछता है ऐसा क्यों है? कि हमारे जीवन में ऐसा क्ष्टता है परंतु जब हम 21 पद में आते हैं यर्मिया अपना ध्यान परमेश्वर पर लाता है जब जब हम बाईवल में परंतु पढ़ते हैं वो हमारे लिए सकरात्मक सब्द है और वो हमारे लिए हियाओ का कारण है और बल का कारण है देखिए किस्मा पद से है हम अब 33 पद तक पढ़ेंगे और फिर इसका विसलेशन करने की चेस्टा करेंगे परंतु मैं यस्मरन करता हूँ इसलिए मुझे आशा है हम मिट नहीं गए यहोवा की महा करुना का फल है क्योंकि उसकी दया अमर है प्रतिभोर वो नई होती रहती है तेरी सच्चाई महान है मेरे मन ने कहा यहोवा मेरा भाग है इस कारण मैं उसमें आशा रखूंगा जो यहोवा की बाट जोते और उसके पास जाते है उनके लिए यहोवा भला है यहोवा से उधार पाने की आशा रखकर चुपचाप रहना भला है पुरुष के लिए जवानी में जुआ उठाना भला है वो यह जानकर अकेला चुपचाप रहे कि परमेशवर ही ने उस पर यह बोज डाला है वो अपना मूँ धूल से रखे क्या जाने इसमें कुछ आशा हो वो अपना गाल अपने मरने वालों की ओर फेरे और नामधराई सहता रहे क्योंकि प्रभु मन से सरवदा उतारे नहीं रहता सरवदा उतारे नहीं रहता चाहे वो दुख भी दे तो भी अपनी करुणा की बहुतायत के कारण वो दया भी करता है क्योंकि वो मनुस्यों को अपने मन से न तो दवाता और न दुख देता है ना यह पद यर्मिया का भासा बदलता है उसका टोन बदलता है उसके सोचने का तरीका को बदलाव हम देखते है और वो पर्मेश्वर में आशा को अब देखना आरब करता है ना पर्मेश्वर की में आशा देखना ऐसे ही नहीं हो जा रहा कि अचानक उसका मन दूसरी तरह कहने लगा नहीं नहीं मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए नो बड़ा इंट्रेस्टिंग है कि वहाँ वो लिखता है किस्वा पद में दिश आई रिकॉल क्या या स्मरन करता हूं क्या स्मरन करता हूं और कैसे स्मरन करता हूं मैं स्मरन करता हूँ परमेश्वर के ब्यावस्था को, मैं स्मरन करता हूँ उस पुस्तक की बातों को जो मैं पहिले पढ़ता आया हूँ मैं स्मरन करता हूँ परमेश्वर के उन गुणों को, जो मैं ने उसके वचन से पहिले सिखा है। पहिले वचन पढ़े हैं। I recall, मैं ये स्मरन करता हूँ, क्यों? क्योंकि मैं भविश्य वक्ता रह चुका हूँ, मैंने भविश्य वानिया की है, मैंने उसके ब्यवस्ता पर ध्यान दिया है, और मैंने एक चीज पाया है, कि आशा यदी है, तो वो यहवा पर है। यदी आज हम बिमारी में पड़े हैं, यदी आज हम संकट में पड़े हैं, मेरा आपसे अनुरोध यह है, गो बैक टू यूर बाइवल, अपने ब्यवस्ता के पुष्तक को फिर से खोले और देखे की परमेश्वर है कैसा। क्योंकि सैतान तो चाहता है कि आप उस पर शक्त करें और उससे प्रशन पूछें और उसको दोशी भी ठहरा दें। परंतु परमेश्वर का वचन चाहता है कि हम उसको उसके वचन से जाने। समय वाटसएप मेसेज़ेस को देख करके बेकार हैं, समय बरबाद मत करें। बलकि यदि आप बिमार हैं, फोन उठाने ही सकते, तो उसी फोन में आडियो बाईवल लगा लीजिए। ताकि वचन की बाते आपके कान तक पहुँचती रहे और आपका मन परमेश्वर की वचन की ओर जाता रहे और आप उससे सिक्छा पाते रहें। इसलिए यर्मिया कहता है, यही मैं समझता हूँ, यर्मिया कह रहा है कि मैं यह समझता हूँ कि यह दिन सब समय नहीं चलता रहें। और क्या समझा माईने परमेश्वर की वचन से कि यह यहोवा की दया है जिसके कारण से 22 वापद कहता है हम मिट नहीं गए। हम मिट नहीं गए, बहुत लोग मिट गए यरुसलेम में। लेकिन परमेश्वर ने एक छोटा सा टुकड़ा अपने लिए बचा के रखा रैमनेंट। उस छोटे से टुकड़े का उदेश्च यह था कि वह परमेश्वर की इस न्याय को देख करके कहे कि सचमुच में परमेश्वर न्यायी भी है लेकिन दयालू भी है क्योंकि उसने हमको जीवित रखा है और हमको मिटा नहीं दिया। आज आपकी परिस्थिती जो है मैं नहीं जानता कैसी परिस्थिती है लेकिन निश्चे कह सकता हूं कि आसान समय नहीं है क्या आप धन्यवादी हैं क्या प्रभू को यह कह रही हैं कि है प्रभू मैं धन्यवाद देता हूं कि इतना दवाई खाने के बाद इतना स्टीम ले के बाद यतना काड़ा पिने के बाद और अपने तकलीफों को देखता हूँ तो मैं धन्यवाद देता हूँ कि मैं मिट नहीं गया हमारी देश की तकलीफों के बारे में आपको मालूम है कई घरों से एक नहीं बलकि कई लोग उठाये जारे परंतु ये प्रवू की बड़ी दया है कि हम मिट नहीं गए आगे वो क्या कह रहा है उसके गुणों पर ध्यान देने के बाद वो कहता है प्रती भोर वो नई होती रहती है तेरी सचाई महान है दाई लविंग काइडनेस तेरा प्रेम तेरा दया महान है एक गीत है अंग्रेजी में इन पदों पर मना वहां लिखता है यर्मिया कहता है कि जब मैं अपने दुखी अवस्था को अपने अपने निराश का जीवन पर ध्यान देता हूं जब मैं अपने दुखों पर ध्यान देता हूं तो मेरी लंगर मैं ये पाता हूँ कि मेरी आशा परमेश्वर के गुण पर है मेरा ताकत परमेश्वर से आता है और उस दया से आता है ना पुराने नियम में यहां लिखा हुआ तेरी सच्चाई महाने मेरे मन ने कहा 24 मा पद यहोवा मेरा भाग है इस कारण मैं उसमें आशा रखूंगा यहोवा मेरी मेरा भाग है 22 मा पद कहता है तेरा दया अमर है loving kindness निरंतर है ना जब पुराने नियम में दया सब जो प्रयोग किया गया है यह दया केवल अनुग्रा तक्सीम इतनी है बलकि इस दया सब्द में अनुग्रा भी है प्रेम भी है छमा भी है और विश्वास योग्यता भी है सो परमेश्वर की दया है का माने है परमेश्वर की विश्वास योग्यता है परमेश्वर की दया है का माने है कि परमेश्वर का प्रेम है, कॉम्पैशन परमेश्वर की दया है का माने है कि परमेश्वर का ग्रेस एन मर्सी उसमें involved है इस कारण से यर्मिया कह रहा है कि मैं उसी पर आशा रखूंगा उसकी दया के कारण से उसकी loving kindness के कारण से 23 पर उसकी दया नहीं होती जाती है रोज हमारे लिए परमेश्वर की दया ना के वाल आवश्यक है बलकि उसके दया नहीं है नए अनुभव में हम नए रिती से परमेश्वर की दया को न केवल अनुभव करते हैं बलकि वचन से और अनुभव से सीखते हैं परमेश्वर हम पर दया कर रहा है और हम को आशा दे रहा है आशा यह है कि हम मिट नहीं गए मलाकी तीन अधियाए का छे पद में जब हम पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी मलाकी भविश्य वक्ता यही कहता है कि हम मिट नहीं गए और वो हमने हमको अलग करके अपने विजवास योग्यता में एक छोटा सा रैमनेंट को हटा के रखा है क्यूंकि यही उसका गुण है यही उसका क्यारेक्टर है नव परमेश्वर के गुण पर ध्यान देने के समय में उसकी आशा पर ध्यान देने के समय में जो हमको परमेश्वर से मिल रहा है वो उस विश्वास पर टिका है जो परमेश्वर के गुण पर है हमारा विश्वास ऐसे ही नहीं है यूशी कई बार हम को ये सिखाए जाता है आपको विश्वास करना होगा प्रभूपन कि प्रभूचंगा करता है बस लेकिन हम भूल जाते हैं कि प्रभूचंगा करने के अलावे भी और भी गुणों का परमेश्वर है और हर एक गुण अपने पूरे सत्यता में काम करता है परमेश्वर अपने गुण के बिरुद काम नहीं करता है इस कारण से क्योंकि वह सार्व भौमिक परमेश्वर भी है और क्योंकि सार्व भौमिकता उसका सबसे बड़ा गुण है वह अपने सार्व भौमिकता में निर्नाय लेता है हमारी समस्या यह है जब हम कहते हैं कि हमको विश्वास करना होगा तब ही हम चंगे होंगे तो समस्या यहाँ पर यह है कि I want to be in control हम control करना मांगते हैं परमेश्वर को हम arm twist करना मांगते हैं उसको अपने हिसाब से चलाना मांगते हैं right now right here अभी हमको चंगाई दे और हम परमेश्वर के सर्व भौमिकता को उसके सार्व सक्तिमान होने के उसके सौvरिन होने को काम करने नहीं देना मांगते हैं हम बोलते हैं परमेश्वर तेरे से ज़्यादा मैं अपने बारे में जानता हूं मुझे जो तकलीफे ये है और मुझे इस तकलीफ से दूर होना है। प्रातना करने में कोई समस्या नहीं है। यर्मिया तो प्रातना करता, बिलाप करता, यरुसलेम उजड़ गया, वो बिद्वा के समान हो गए, उसके बच्चे मारे गए, उसके रहने वाले लोगों के पास खाने का कुछ नहीं है, बुज़र्ग जो है मुझ लटका के रो रहे हैं। उपाए नहीं दिख रहा है। राइट नाव राइट हियर में नहीं, बलकि उपाए है तो परमेश्वर की आशा में है। भाई ओ भेनों मैं नहीं जानता कि आप कि इस तकलीफ में है लेकिन क्या आप परमेश्वर के सार्वभौमिक्ता में हाएं क्या आपने अपने जीवन को उसके सार्वभौमिक हातों में सोपा है कि प्रभू अपनी इच्छा को पूरा कर मेरी इच्छा ने पर तेरी इच्छा पूरी हो, क्या आप अपने बच्चों के लिए ये कह पाएंगे, क्या आप अपने माता-पिता के लिए ये कह पाएंगे, मैं निश्चेता से कह सकता हूँ कि ये आसान नहीं है, हमारा पूरा परिवार बिमार है, था, प्रभु की बड़ी अनुग्रह हुई जिससे धीरे-ध हम सब चंगे होते हा रहे हैं, मेरे पिता-जी काफी बैतर है, थोड़ी कमजूरी है, मेरी पतनी अच्छी हो रही है, अभी भी निमोनिया का ट्रेस है, अभी भी खासी है, परन्तु स्टेबल है, और धीरे-धीरे प्रोग्रहस हो रहा है, बट इन दिनों में, यदि अगर क कुछ महीने सीखा है, तो वो सीखा यह है, कि मुझे अपने प्रियजनों को परमेश्वर के हाथ में सौपना जरूरी है, परमेश्वर के सार्वभ्यों सामर्थ के नीचे उनको रखना जरूरी है, ताकि परमेश्वर अपने महीमा उनसे करा सके, क्या हमको दवाई नहीं करना चाहिए क्या हमको मेडिकली कुछ तयारी नहीं करना चाहिए निश्चय करना चाहिए प्रभु ने हमको बुद्धी दिया है उसको प्रयोग लगाना है परंतु परमेश्वर की इच्छा को जानना और उसके अनुसार करना चाहिए और यह जानते हुए कि मैं जो भी कुछ करना हूँ इससे उपर परमेजवर की सार्वबहुमिकता है। Sovereignty of God इसके उपर कंट्रोल करने के लिए है। हां हम बेस्ट डॉक्टर के पास जाएंगे, येस हम बेस्ट हॉस्पिटल जाएंगे, हम बेस्ट मेडिकल अडवाईज लेंगे, लेकिन इन सारे अडवाईज को परमेजवर के हाथ में रखना जरूरी है। 25 वापद कहता है, जो यहवा की बाट जो होते हैं और उसके पास जाते हैं, उनके लिए यहवा भला है। 25 यहवा भला इसलिए नहीं है क्योंकि उसने चंगा कर दिया। 25 यहवा भला इसलिए नहीं है क्योंकि एक वाईरस से हम को छुटकरा दे दिया। यर्मियाँ बताता है कि उसने ये जाना है कि यहवा भला है क्योंकि उसने ये सब कुछ पहले से सीखा है नम्हर वन और दूसरा क्योंकि वो बाट जो होते हैं इंतजार करते हैं परमेश्वर के कार्य को होने देने के लिए बाट जोहने में पेशन्स की आव सकता है हडबड़ी के साथ बाट जोहना है नहीं जा सकता बाट जोहने के लिए इंतजार करना होता है यर्मिया जब कहता है कि 25 पद कि यहवा की बाट जोहते और उसके पास जाते है तो वो यह कह रहा है कि परमेश्वर अपने कैरेक्टर में अपने गुण के अनुसार अपना काम को करेगा और वो सकरात्मक है इस विचार को लेकर के कि यहोवा हमको भूलेगा नहीं क्यों? क्योंकि यह उसका गुण नहीं है अन्याय करना उसका गुण नहीं है उसका गुण प्रेम, सच्चाई, विश्वास योग्यता, मियाय, धार्मिक्ता के साथ अपने आपको प्रगट करना है वो अन्याई परमेश्वर नहीं है इस कारण से जब यर्मिया कह रहा है कि जो उसकी बाठ जोते हैं उनके लिए यहवा भला है तो वो हमको सिखा रहा है कि हमें ऐसे समय में उस पर निर्भर होने की आवसकता है जल्दी से 332 पत को देखते हैं वहां कहता है कि प्रभु मन से सरवदा उतारे नहीं रहता चाहे वो दुख भी दे तो भी अपनी करुना की बहुतायत के कारण वो दया भी करता है तो यर्मिया कह रहा है कि हां यह पल हमारे जीवन में आया है बट इस पल इस नाट गोई टो स्टे फॉरेवर यह पल हमारे जीवन में सब समय नहीं रहेगा बलकि समय बदलेगा जैसे उसने एक रैमनेंड को चुना था इसराइलियों में से कि उसको बचा के अलग करे जिसके कारण से यर्मिया कहता है कि तेरा अनुग्र तेरा दया अमर है ठीक उसी रिती से हमारे लिए भी यह परिस्थिती टलेगा आवस्षकता है कि हम यहोवा पर लंगर लगाए रखे हमारी आशा यहोवा के गुणों पर हो और हमारा मन उस पर लगे रहे और हम उसकी बाट जहोते रहे इसलिए पॉलुस ने भी रोमियो की पत्री उसके आठ धियाई के 28 पद में कि हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उनके लिए सब बात है क्या बिमारी, क्या क्लेश, क्या दुख, क्या सताया जाना, क्या मृत्यू सब बात मिल करके भलाई ही को उत्पन करती है निश्चय भायो वैनो, आज हम इस परिस्थीती में हो सकता नहीं है कि हम यह समझ पाए कि क्या भलाई उत्पन हो रहा लेकिन हमारे लिए भलाई उत्पन हो रहा है यह हम इसलिएगारंटी के साथ कह सकते हैं की परमेश्वर्य गैरंटी दे रहा है और वह अपने गुण के बिरुद नहीं चलता अर्थात उनी के लिए जो उसकी इच्छा के अनुसार बुलाए हुए है पहला पत्रस में पत्रस कहता है कि ये दिन जो हमारे जीवन में आया है ये दुख रूपी अगनी तुम्हारे पर पर बीत रही है पर जैसे जैसे मसी के दुखों में सवागी होते हो आनंद करो जिससे उसकी महीमा के प्रगट होते समय भी तुम आनंदित और मगन हो हम बीमार हो सकते हैं हम क्लेस से होके गुजर सकते हैं परंतु हम परमेश्वर के गुण पर निश्चैतार दिखाते हुए जानते हुए हम आनंदित भी रह सकते हैं हम संतुष्टी का जीवन व्यतीत कर सकते हैं और तब हम पवलुस के साथ मिल करके 28 पद, 28 दियाई का 28 पद कह सकते हैं मैं इस चाह जानता हूँ कि न मृत्यू, न जीवन, न स्वर्दूत, न प्रधानताई, न वर्तमान, भविष्य, न सामर्थ, न उचाई, न गहराई और न कोई और स्रिष्टी हमें परमेश्वर्ज के प्रेम से जो हमारे प्रभू मसी इसु में है अलग कर सकती है आज जिस परिस्थिती में आप हैं, क्या आप ये कह सकते हैं कि प्रभू से मैं अलग नहीं हूँ क्या आप ये कह सकते हैं, चाहे संकट कोई भी आजाए, परिस्थिती कोई भी आजाए, दुख किसी भी प्रकार का हो मसी इसु में मैं उसके साथ हूँ प्रभु करे कि यह वचन हमारे लिए हो सच हूँ और जैसे यर्मिया ने यहोवा की आशा में यहोवा की परमेश्वर यहोवा की सत्यता में उसके प्रेम में उसके कमपैशन में उसके ग्रेश अनुगरम में और उसके दया में आशा देखा है हम भी उन सभी गुणों में आशा देख सके और आशा देखने के लिए हमें उसके वचन को थामे रहना होगा हमें उसके वचन को स्मरण करते रहना होगा प्रभु करे कि इन वचनों से हम यह सिखे कि हम कैसे परमेशवर के गुण को थामे रह सके प्रभु हम सभों को आशिश दे आई ये हम प्राधना करेंगे प्रभुघ जी तेरे वचन की सच्चाई के लिए हम तुझे धन्यवाद देते हम धन्यवाद देते हैं प्रभु कि तु हमें अपने वचन से यह सिखाता है कि हमारे भावनाएं तेरे लिए महत्वपुन है और तु हमारी भावनाओं को मन की बेदनाओं को हमारे बिलाप को सुनता है और समझता है तेरा वचन हमको सिखाता है कि यह तेरी अनुग्रा है जिसके कारण से हम मिट नहीं गए और तु सर्वदा हमसे मुणा मोड के रखेगा परन्तु यदि अंधेरा है आज तो ज्योती जरूर आएगा और तेरे वचन के प्रतिग्या के लिए हम तुझे धन्यवाद देते हैं कि प्रभू हम परनुग्र कर कि जैसा तेरा वचन हमको सिखाता है कि हम तेरी बाठ जोहने में समय बिटाएं कि हम तेरे भलाई को ताकि हम देख सके आज के दिन के लिए हम तुझे धन्यवाद देते हैं बाकी पूरे दिन को हम तेरे हाथ में सौपते हैं प्रभू होने देखी आज का पूरा दिन को तेरे अनुग्र में तेरी अराधना में बीतने पाई कि सारी आदर और महिमा तुझको देते हैं यूश्व मसी के नाम से मांगते हैं आमेन अब हमारे प्रभू यूश्व मसी का अनुग्रव परमेश्वर पिता का प्रेव और पुवित्रा आत्मा की सहभागीता हमें से हर के साथ युगानी युग तक बनी रहे। आमेन. आप सबों को जय मसीए। के साथ नहान।